नमस्कार दोस्तों, हमारा चैनल Easy Way में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विप्लव घोष। तो आज हम एक बेहतरीन trimmer का रिव्यू करेंगे और हम आपको बताएंगे कि ये प्रोडक्ट आपके लिए सूटेबल है कि नहीं, आपको परचेज करना है कि नहीं, और आपको ये भी बताएंगे कि प्रोडक्ट का फीचर्स में क्या-क्या शामिल है और प्रोडक्ट में क्या अच्छा है जिसके चलते आपको ये लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो पूरा चीज़ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि कोई भी हमारा नोटिफिकेशन न चूके। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए हम फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है हमारे सामने जो प्रोडक्ट है, ये है हैवेल्स का BT5301, जो कि करीब दो से ढाई साल पहले इसकी लॉन्चिंग हुई थी और आज भी ये प्रोडक्ट का अगर सेल की बात की जाए तो बेहतरीन इसका सेल आपको देखने को मिलता है। अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और अदर वेबसाइट में भी इसकी जो सेलिंग है काफ़ी ज़्यादा सेलिंग है। अगर रिव्यू की बात करें तो इस प्रोडक्ट की जो रिव्यू है चार रेटिंग से ऊपर आपको देखने को मिलता है हर वेबसाइट में। तो चलिए हम इसका एक एक चीज़ हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसका बॉडी क्वालिटी की। तो इसका बॉडी क्वालिटी की अगर बात की जाए तो पूरा इसका जो बॉडी है प्लास्टिक की बॉडी की बनी हुई है। तो इसमें हमको प्लास्टिक ही नज़र आता है चारों तरफ, और जो भी प्लास्टिक इसमें यूज हुआ है काफ़ी बढ़िया, मतलब बहुत ही तगड़ा प्लास्टिक है। और जो भी इसका शेप जो बना हुआ है काफ़ी बहुत ही सही शेप से बनाया हुआ है। चार्जिंग टाइम के बारे में बात करते हैं तो चार्जिंग टाइम इस प्रोडक्ट की डेढ़ घंटा है। डेढ़ घंटा में आपका ये प्रोडक्ट फुल चार्ज हो जाता है। फुल चार्ज जब हो जाता है यहाँ पे ग्रीन सिग्नल आपको बैटरी का साइन का एलईडी लाइट आपको देखने को मिलती है, तो आप समझ जाएंगे कि ये आपका चार्ज फुल हो गया है। जब बैटरी लो हो जाता है तो पाँच से दस मिनट बंद होने से पहले ये ब्लिंक करना चालू होता है, बैटरी का रेड साइन उस समय आता है और रेड ब्लिंकिंग चालू हो जाता है। तो आप खुद समझ जाएंगे कि ये पाँच से दस मिनट में या पाँच मिनट में ये ख़त्म होने वाली है, तो आपको उस समय चार्ज पे लगा देना है। रन टाइम की बात करें तो ये हंड्रेड मिनट का रन टाइम है, मतलब एक घंटा चालीस मिनट अगर फुल चार्ज हो जाता है तो एक घंटा चालीस मिनट आप इसको यूज कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से ये भी बहुत ही सही है, कम आपका चार्जिंग टाइम और ज़्यादा आपका रनिंग टाइम। प्रोडक्ट के साथ दो साल की वारंटी कंपनी दे रही है, वो भी अगर आप दूसरे ब्रांड के साथ कंपेरिजन करेंगे तो नॉर्मली दूसरे ब्रांड में एक साल का वारंटी मिलती है, तो ये प्रोडक्ट में आपको दो साल का वारंटी मिल रही है, तो ये भी बहुत ही बढ़िया है। वेट की बात करें तो एक सौ पाँच ग्राम की ये प्रोडक्ट है, मेरे ख्याल से एक सौ पाँच, एक सौ दस ग्राम की ये प्रोडक्ट है, तो बहुत ज़्यादा वेट नहीं है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट भी नहीं है, तो वेट में आपको कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आएगी, एकदम परफेक्ट वेट है इसका। अब बात करते हैं हम इसका ट्रिमिंग रेंज का। तो ट्रिमिंग रेंज की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रिमिंग रेंज एडजस्टेबल आपका राउंड दिया हुआ है, तो ये आपका पॉइंट फाइव एम एम से लेके टेन एम एम तक आपका ट्रिमिंग रेंज है। तो मेरे ख्याल से पॉइंट फाइव से अगर चालू होता है और दस तक आपका दिया हुआ है तो ये परफेक्ट है, मतलब नॉर्मली जो आदमी को लगता है वही इसमें दिया हुआ है। इसका बटन नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको बस आपको मूव करना है और आपको एडजस्ट कर लेना है कि आपको कौन सा शेप का आपका ब्रेड आपको चाहिए। अब इसमें एक चीज़ और अच्छा चीज़ दिया हुआ है कि इसको आप लॉक भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बटन दिया हुआ है, ब्लू कलर का बटन है, तो इसको आप लॉक भी कर सकते हैं। तो ये देखिए आवाज़ आ गया एक छोटा सा आवाज़ आता है और ये आपका लॉक हो गया। तो आप रेगुलरली जिस साइज़ में आप ट्रिम करते हैं तो वो साइज़ आपका लॉक हो जाता है, तो इसमें भी आपको परेशानी नहीं होगी, आपको वही शेप आपका रहेगा एवरीडे। तो उसके लिए लॉक का भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। अब आपको इसको रिमूव करने के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे देख, देख सकते हैं, आपके दो ब्लू बटन दिया हुआ है। दो ब्लू बटन को आपको बस प्रेस करना है और जस्ट ऐसे खोलना है। तो बहुत ही सिंपल है और बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है, इसमें कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आता है। तो अब आपको ऑन ऑफ स्विच यहाँ पे अगर आपको देखना है तो यहाँ पे आप ऑन ऑफ स्विच देख सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा तगड़ा स्विच दिया हुआ है। अब आप आवाज़ कर रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये हो गया ऑफ और ये हो गया ऑन। बहुत ही स्मूथ स्विच यहाँ पे आपको मिलती है, ऑन ऑफ का भी स्विच, तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं। इस प्रोडक्ट में अगर आपको एक खामियां नज़र आती है तो वो है चार्जिंग पॉइंट। मेरे ख्याल से अगर सी टाइप सी या मोबाइल का जो नॉर्मल बेसिक चार्जर अगर यहाँ पे पोर्ट मिलता तो कोई भी मोबाइल, घर का मोबाइल आप यूज़ कर सकते थे। तो वो चीज़ यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे सिंगल पिन वाला दिया हुआ है जो कि नॉर्मल मार्केट में नहीं मिलता है। तो बस आपको केबल आपको मोबाइल का एडेप्टर पे यूज़ करना है और इसको चार्ज पे लगाना है कोई भी मोबाइल का। अब मैं अगर बॉक्स की बात करूं, बॉक्स में Lubricating oil मिलता है, इसकी जो बॉक्स है Lubricating oil मिलती है, एक ब्रश मिलती है, ये एक यूज़र मैनुअल मिलती है और ये प्रोडक्ट, उसके अलावा और कुछ भी नहीं मिलती। एक कॉर्ड मिलती है जो आपको एडेप्टर के साथ लगा के रखना है। तो इतने सारे जो चीज़ें हैं ये आपको बॉक्स में कंपनी देती है। अब हम बात करते हैं एक और अच्छी चीज़ जो इसके साथ दी हुई है कंपनी, वो है जो ब्लेड की क्वालिटी। तो ब्लेड में इसका टिटेनियम कोटिंग ब्लेड यहाँ पे मिलती है। ऊपर का ब्लेड आप अगर देखेंगे तो स्टील का है, बट नीचे का अगर आप देखेंगे तो इसमें टिटेनियम कोटिंग दिया हुआ है, जिससे फ़ायदा क्या होता है कि आपको जंग नहीं लगती है। तो ये भी आप अगर देखेंगे तो इसमें एक एक्स्ट्रा चीज़ दिया हुआ है जो मुझे बहुत अच्छा लगा। और इसको रिमूव करने के बाद भी आप देख लीजिए, यहाँ पे जस्ट सिंपल आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ थोड़ा सा खींचना है तो ये प्रोडक्ट आपका सिंपल सा ये रिमूव हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे का ब्लेड जो है ये टिटेनियम कोटेड दिया हुआ है और मशीन का जो ऊपर का जो ऑप्शन है वो भी टिटेनियम कोटेड है। तो मेरे ख्याल से ये कंपनी ने काफ़ी सही चीज़ किया है कि यहाँ पे नॉर्मली पानी जाता है तो ये आपका प्रोडक्ट में जंग नहीं लगेगा और बहुत दिन तक ये टिकेगी। अब बात करते हैं पावर कंजम्पशन की। तो इसमें पावर कंजम्पशन की बात करें तो इसमें सिर्फ दो वाट का पावर कंजम्पशन होता है जो कि बहुत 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 ही कम है। दो वाट आप अगर डेढ़ घंटा चार्ज करते हैं तो मेरे ख्याल से कुछ भी आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं आएगा, नहीं के बराबर है। दो वाट बहुत ही कम है। तो उस हिसाब से अगर आप देखा जाए तो ये प्रोडक्ट काफ़ी बढ़िया है as compare with other brand. Battery की बात करें तो इसमें लियोन बैटरी लगा हुआ है। तो नॉर्मली ज़्यादातर जो trimmer है उसमें लियोन बैटरी ही लगी रहती है, तो लियोन इसमें नॉर्मल जो कॉमन बैटरी लगी हुई है। और आप अगर इसको यूज़ करने की बात करें तो आप इसको कॉर्ड लगा के भी यूज़ कर सकते हैं और कॉर्डलेस भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं प्राइस की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो प्राइस की हम बात करें तो इस प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए आपको हज़ार से ऊपर खर्चा करनी पड़ेगी। तो अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट या कोई भी वेबसाइट में आप अगर इसको परचेज़ करना है तो आपको ग्यारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ रुपया इसके पीछे खर्चा करना पड़ेगा। इसका ओरिजिनल प्राइस हालांकि एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया है, पर आपको अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट में ग्यारह सौ से बारह सौ रुपया में नॉर्मली अवेलेबल हो जाएगा। और इसका मैं एक साल तक यूज़ कर चुका हूँ, एक साल में इस प्रोडक्ट का कोई भी कंप्लेंट नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और मैं इस प्रोडक्ट से फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ। अगर आज के डेट में मुझे रेटिंग की बात की जाए तो मैं इसको पूरा का पूरा फाइव स्टार देता हूँ, तो क्योंकि इस प्रोडक्ट में मुझे कहीं पे भी कोई खामियां नज़र नहीं आई सिवाय इसका चार्जिंग पोर्ट के। तो आशा करते हैं आपको वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम फिर मिलेंगे नया प्रोडक्ट के साथ, नया रिव्यू के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।